और रविवार सुभा साड़े आठ बजे सिर्फ डीरी न्यूजबर नमस्कार मैं हुझाया सिन्हा रंग तरंग के आज के इस बहुत ही खास अंख में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हर बार की तरह आज भी कोशिश है कि आपको भारतिये कलाओं के रंगों से सराबोर कर दे तो आज के अंख में एक खास प्रस्तिती होगी वर्ल्ड थेटर डे पर क्यों? क्योंकि विल्लियम शेक्स्पियर ने कहा है कि रंगमंच ऐसा मंच है जहां पर सपने सच होते हैं कि जरीए हमारे सामने पेश कर रहे हैं साथ ही चास प्रेंड़ते और संगीत की दुनिया में क्या कुछ है खास उससे भी आपको रूबरू कराएंगे तो देर कैसी शुर्बात करते हैं रंग तरंग की मेरे पीछे लगे इन पेंटिंग्स में बढ़ते शेहरी करण को दर्शाया गया है लेकिन रंग तरंग की अगली कहानी के जरीए आईए हम आपको ले चलते हैं सीधे जंगल में हमारे बच्चे और हमारी युवा पीणी सस्टेनेबिल्टी को लेकर या पर्यावरन संद्रक्षन को लेकर कितनी संजिदा है उसकी एक जलक आपको दिखाते हैं बीदे हाफते राजधानी दिल्ली में नन्ने कलाकारों ने एक रुद्टे नाटे का पेश की The Song of Sioni और इसके जरीए उरोंने बहुत ही खूबसूरा संदेश दिया आईए आपको दिखाते हैं The Song of Sioni की एक छोड़ी सी चलत The Song of Sioni एक जंगल की कहानी जिसे मंच पर बेहद ही खूबसूरत तरीके से बेश किया चौथी क्लास से लेकर बारहवी कक्षा तक के विद्यार्थियों ने जी हाँ DPS साकेट के 300 से ज्यादा विद्यार्थियों ने मंच पर इस तरह से अपना किरदार निभाया कि प्रोफेशनल कलाकारों को भी उन्होंने पीछे छोड़ दिया कर दो कर दो देने बार। को इंग गाँ कॉँई, अ, भाँ क क्ली अ, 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 वाँ कॉँई अ, अ, भाँ कॉँई अ, बांबस प्रवंबस कॉई प्रॉथ, झालवे, बांबस क्ली जुँई खास तोर पर छोटे बच्चों ने तो हर किसी को दातों तले अंगुलिया दबाने पर मजबूर कर दिया करो करती इस समस्या का हल निकारो जल दी सही कहा हम अपनी ताकत से एक और एक ग्यारा बन कर दिखाएंगे ये भेडिये अपने आप उल्टे पाउल और जाएंगे ये राद्यार के प्लिंग का जंगल बुक का एक अडाप्टिशन है और हमने इस थीम को ले करके ये तो मोगली का कहानी है उसके साथ साथ हमने सस्टेनबलिटी का भी थीम रख करके एक प्ले बनाया सब कुछ इन हाउस है स्क्रिप्ट भी हमारे स्टाफ ने ही लिखा और सारा डारेक्शन और आक्टिंग सब कुछ हमारे इन हाउस ही है क्लास 4 से लेके क्लास 12 तक बच्चे थे स्टेज़ पे आज और करीब 300 बच्चे थे जिनों ने पार्टिसिपेट किया इस प्रस्तुती में स्थानिय हाथियों का प्रमुख और जंगल कानून का रक्षक दिखाया गया इसके अलावा इस पूरी कहानी में प्रमुख पात्र मोगली यानि की एक मानो बच्चा रहा जिसे भेडियों, बघीरा और भालू द्वारा पाला गया वहीं शेरखान, निर्दई, आकरामक, हिंसक और अहंकारी दिखाया गया लेकिन अंत में जीत मोगली की दिखायी जाती है बच्चों के बीच प्रकृती और परियावरन का भी अच्छा संदेश जाता है यहां सस्टेनेबिलिटी थीम पर आधारित पेश किया गया कारक्रम ने एक अलग छाप छोड़ी गिरिश निशाना की रिपोर्ट, डीडी निउस, डिल्ली मनुरंजन के सबसे पुरानी साधनों में से एक है रंगमंच रंगमंच वो मन्च है, वो कला है, जिसने कई आंदलुनों को खड़ा किया, कई क्रांतियों को नई दिशा दी है जोज बनौट शॉन ने कहा है कि रंगमंच वो मन्च है जो समाज की असलियत को दिखाता है 27 मार्च को वर्ल्ड थेटर डे मनाया गया, क्या एक दिन काफी है हमारे रंगमंच के कलाकारों को सम्मानित करने के लिए, उन्हें याद करने के लिए, शायद नहीं एक वो वक था जब हमारे रंगमंच के कलाकार हाश्ये पर पहुँच गए थे, लिकिन उसके बावजूद उन्होंने इस कला का दामन नहीं छोड़ा और इसे पुनिरजीवित रखा और इसे कायम रखा बत और दर्शक क्या हमारी भी कोई जिम्मदारी बनती है, सोचेगा जरूर, फिल्हाल हम देखते हैं विश्व थेतर डिवस पर ये बेहत खास प्रस्तती विश्व रंगबंच दिवस है, रंगबंच ना केवल मनोरंजन का जरिया है, बलकि ये लोगों को शिक्षित करने के साथ साथ प्रेरित करने का भी काम करता है रंगबंच दुनिया भर में कला, संस्कृती और परंपरा के प्रसार का एक सबसे सशक्त माध्यम है ये अलग-अलग नाटक के मंचन के द्वारा, सामाजिक बुराईयों और समस्याओं के बारे में जागरूपता भी पैदा करता है थियेटर आर्ट्स के महत्व और उनके द्वारा समाज में लाए जाने वाले परिवर्तनों के बारे में जागरूपता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है रंगबंच में कई तरह की शैलियां, विधाएं और सांस्कृतिक परंपराईं शामिल है रंगबंच समय के साथ काफी दिखसित हुआ है विश्व रंगबंच दिवस कला के महत्व का जश्ण मनाता है क्यूकि ये हमें आगे बढ़ाती है, मरो रंजन करती है, सिखाती है और बदलती रहती है विश्व रंगमंच दिवस बनाने का उदेश ये लोगों में रंगमंच को लेकर जाग रूपता लाना और इसके महत्व को समझाना है हम जानते हैं कि एक लंबे समय से रंगमंच अभिव्यक्ति का सशक्त माध्यम रहा है आज के समय में इसकी प्रासन रिक्ता क्या है नाटक जो अभिव्यक्ति का एक इतना बड़ा माध्यम है तो कोई भी समाज जो नाटक से अचुता है वो कभी आगे बढ़ नहीं सकता इसलिए हमारे देश में 3000 लगबग 3000 साल के आसपास उससे पहले भरत मुनी ने नाटशास्त्र लिखा था उसमें भी उन्होंने कहा है कि नाटक जो है वो ग्यान का भंडार है ग्यान का स्रोत है उसमें कला के अलग लग विधा का एक समाहार है एक समावेश है दुनिया भर भी लाखों लोग थीएटर कला का आनंद लेते हैं निर्मार में हफ्तों यहां तक की महीनों तक की तैयारी भी लग जाती है और इसके लिए सभी को मिल कर काम करना पड़ता है नाटक कार उत्तम कथानक समवाद और किरिया कला प्रस्तुत करता है निर्देशक और अभिनेता चरेतर विक्सित करते हैं और पंक्तियां लेखक की दृष्टी को उजागर करती हैं निर्देशन, संगीत, रोष्णी और कोरियोग्राफी पूरे शो को एक साथ लाती है ओडियंस जो है वो एक दीपक लेके आता है ठेटर देखने या कोई नाटक देखने और वहाँ जो अभिनेता होता है या जो डिरेक्टर होता है वो उस दीपक को जलाता है कहते हैं कि कलाकार जीवन के विभिन रूपों को अपने तरीके से दुनिया के सामने प्रस्तुत करता है जिन्दगी में किसी का मनोरंजन करना अगर सफल हो गया तो मानो कलाकार का जीवन सफल हो जाता है थियेटर में समय के साथ कई बदला हुए है लेकिन कहानी कहने और मानवी अभिव्यक्ती का उसका मूल उद्देश ये आज भी वही है आज दर्शकों के पास फिल्म, टेलिवीजन और डिजिटल मीडिया सहित मनोरंजन के विविध विकल्प है लेकिन प्रतिसपर्था की इस दौर में भी रंगबंच अपनी विश्वसनियता के साथ दर्शकों तक अपनी पहुच को हर दिन बढ़ा रहा है इस प्रदर्शनी को नाम दिया गया है गद्दी हिमाचल प्रदेश की संस्कृति को वहां की ट्रेडिशन को बहुत ही खुबसूरती से इस प्रदर्शनी के द्वारा प्रदर्शित करने का प्रयास किया गया है आर्टिस्ट है मनीश और मनीश की कोशिश है कि हिमाचल की संस्टृती से वहाँ की कलाकारों से वहाँ की जीवन शैली से आपको रूबरू करा सके और आप इन तस्पीरों में देख सकते हैं किस तरह से एक सेंटल थीम की अगर हम बात करें तो पोट्रेचर दिया गया है सेमी एब्स्ट्राक्ट उनका स्टाइल है जो यहाँ पर इस प्रदर्शनी में बहुत ही खूबसूरती से इन्होंने दिखाया गया है तो यानि कह सकते हैं कि इस प्रदर्शनी में जहाँ पर हिमाचल की संस्टृती वहाँ की परंपराओं की एक जहलक साब दिखती है तो वहीं एक तरहां से नवाचार भी है जो मनीश का जो अपना एक स्टाइल है कलाकारी का और कैंवस पर रंगों को और कहानियों को चितरुत करने का उन्हें पेश करने का तो जो उनका अपना स्टाइल है उसमें भी कही न कहीं वो अपनापन साफतार पर नजर आता है तो आईए आपको दखाते हैं प्रदर्षनी की छोटी जलक और जानने की कोश़िश करते हैं मनीश से किस तरह से उन्होंने हिमाचल की संस्टृति को उसकी परंपरा को इन तस्पीरों में कैट किया है इस मनोरम प्रदर्शनी में हिमाचल की गद्धी संस्कृती का सार देखने को मिलेगा कलाकार ने अपने उत्कृष्ट स्ट्रोक और नवीन रचनाओं के माध्यम से हिमाचल की सासुतिक विरासत की एक सिंफनी पेश की है हिमाचल प्रदेश की समर्द विरासत और जीवन्त परमपराओं से प्रेड़ना लेते हुए कलाकार एक ऐसी यात्रा पर निकल पड़ा है जो परमपरा और आधुनिक्ता के धागों को एक साथ जोड़ती है अक्रिलिक चित्रों की विविद श्रिंखला के माध्यम से मनीश कुमार ने दर्शकों को हिमाचल के गद्दी के जीवन के सांस्कृतिक परिद्रश्य में डुबाने का एक प्रयास किया है प्रतेक कैन्वस एक पोर्टल के रूप में कारे करता है जो एक ऐसी दुनिया की जलक पेश करता है जहां अतीत वर्तमान से मिलता हुआ नजर आता है और कलाकार की नवीनता की भावना सदियो पुरानी परंपराओं में एक नई जान फुकती है ये प्रदर्शनी मनीश के हिमाचल की लोगों के साथ गहरे जुडाव का प्रमान है गद्य संस्क्रिति है जो हिमाचल की सबसे प्राचीन प्रिमिटिव औरड़ाइब कल्चर को लिए वहां के और इस बीसे पर कोई भी चित्रणकार अभी तक नहीं हुए है कांगडा मिनियाचर सहली में इसमें कुछ कारे हुए हैं परंतु कंटर्प्रेरी जो हमारी समकालीन सहली है उसमें कारे नहीं किया गया है तो संस्कृति के रूप में इस गद्धी ट्राइब्स के लोगों को ले करके जो मैं अलग तरीके से देखता हूं लेकिन एक ऐसा पहलू जिसके अभी तक टच नहीं किया गया उसको एक नए रूप में इस दिल्ली में मैंने प्रजेंट करने का एक छोटा सा प्रयास किया है बस बैसिकली हर आर्टिस का अपना एक कलर पैलेट का एक स्टाइल होता है तो एक डाग तीम आप जो दिख रहे है यह बिसिकली स्मूध कलर है एक पेस्टल सेट्स में बनाए गया है तो हिमाचल की जो सौमेता है बिसिकली एक चाहल पहल वाला इलाका नहीं है तो उसकी जो एक सौमेता है तो हमारे रंगों में आप देख सकती है कि यहां पर आपको कोई भी रंग चुभेगा नहीं प्रदर्शनी परंपरा नवीनता और अपने पन का उत्सक है समकालीन अभी व्यक्ति के माध्यम से मनीश परंपरा के साथ अपने संबंधू को फिर से जोडने के लिए एक आग्रह करते हुए नजर आते हैं इस प्रदर्शनी के जरिए मनीश ये संदेश दे रहे हैं कि जयासनहा रंगतरंग डीडी नियूज क्या हर सुंदर चीज या कहीं शहर हमको खोकला तो नहीं कर रहे हैं चर्चा का विशह है इस पर चर्चा और विवार जारी रहेगा लेकिन फिलहाल आपको दिखाते हैं इस बेहत खुबसूरत प्रदर्शनी अबन सिंफोनी की एक जलक और मुलाकात करते हैं रीना संगीत, सुर और रंग का कोई संबंद आपस में महसूस किया है संगीत और रंगों का आपस में बड़ा गहरा रिष्टा होता है चमक, लै और तीवरता संगीत और रंगों में पाई जाती है बलके कहना ये चाहिए चमक और लै, संगीत या रंगों की भाशा बन जाते है एक ऐसी ही चित्रकला प्रदशनी, अर्वन सिंफनी के नाम से आयोजित की गई दिली के रविंद्र भवन में चित्रकार्थी रीना भटनागर इंद्रधनुश के सात रंग, सातो रंग जुदा और ठीक इसी तरह से हमारी जिन्दगी में भी नजाने कितने रंग होते हैं अगर हमारे जिन्दगी में ये रंग शामिल नहों तो हमारे जिन्दगी भी बेनुर है, बेरंग है और एक चित्रकार अपनी कूची से न जाने कितने रंगों को जिन्दगी के रंगों को एक ही कैन्वस पर उतार देता है ताकि हमारी जिन्दगी भी इन्हीं रंगों की तरह बेहत खुब सूरत कहलाए रिना भटनागर के चित्रों में इंद्रधनुशी रंग साफ तोर पर देखी जा सकते हैं जिस तरह से जीवन में रंगों का महत्व होता है उसी तरह से हर चित्र में जिन्दगी के रंग नुमाया थे दरसल हर रंग हमसे अपनी कहानी खुद कहता है अलबता यह हमारी सोच है कि कोई रंग अच्छा है या बुरा लेकिन एक चित्रकार हर रंग में जो चमक देता है उससे जिन्दगी भी इंद्रधनुशी होने का एहसास कराती है मेरे पेंटिंग की थीम अर्बनाइज़ेशन है मेरे सारे वक्स अर्बनाइज़ेशन के उपर ही है जैसे कि मैं खुद चंडिगड में रह रही हूँ बच्छपन से तो वो चंडिगड एक प्लैंड सिटी है तो वहां का आर्किटेक्चर एक जासा है लेकिन चंडिगड से बहार जाते हुए जब हम जिरकपूर और डेली और आसपास के एरिया में जाते हैं तो हाई राइस बिल्डिंग है और जो आजकल बहुत जादा सुन्दर हैं डिजाइन्स में भी और कलरफुल भी हैं तो वो मेरे को मजबूर करती हैं कि मैं उनको से जानती है कि कलागेप्रती उतना अवेरनेस हमारी सोचाइटी में है अलागे आज तो फिर भी काफी कुछ हुई है मैं अगर पचास साल पहले बात करूं तो बच्चा पढ़ता था पेंटिंग अच्छी करता था तो लोग कहते थे पेंटिंग तो अच्छी करते हो अपना परभाव नहीं छोड़ता बलके यह मन मस्तिश्क पर भी असर छोड़ता है आज की युवा पीडी है यह बहुत अच्छा काम कर रही है मैं सिर्फ यह नहीं कहूंगा कि बहुत अच्छा काम कर रही है जो पराने आर्टिस्त है वो कही नहीं पर ज्यादा इंफलेंस हो जाते थे वेस्टन कल्चर से या वेस्टन आर्टिस्टों से और कहीं न कहीं उनकी काम हम उनकी छाप रह जाते थी लेकिन ये जो नई जनरेशन है ये अपनी जमीन से जुड़ी हुई है इस तरह से रंग प्रकरती में उर्जा के रूप में संचारित होता है ये सिर्फ आखों पर ही अपना परभाव नहीं छोड़ता बलके ये मन मस्तिश्क पर भी असर छोड़ता है शायद यही वज़ा है कि भारतीय संस्कृती में रंगों का एक खास महत्व है हुई मुद्दत के गालिब मर गया पर याद आता है वो हर एक बात पर कहना कि यू होता तो क्या होता यकीनन मिर्जा गालिब को गय हुए एक अरसा बीच चुका है लेकिन आज भी उनके दुबारा लिखा गया हर एक शब्द उनके दुबारा कही गई हर एक नजम, हर एक गजल हम सभी को याद है एक बार फिर मिर्जा गालिब के जीवन को उनके संघर्षों को मंच पर जीवन्त कर दिया प्रख्यात कथक नित्यांगना डॉक्टर उमा शर्मा ने डॉक्टर उमा शर्मा को कहीं न कहीं श्रेज आता है मिर्जा गालिप की पोईट्री को उनकी रचनाओं को कथक के द्वारा मंच पर पेश करने का और ये शाम भी बेहर खास रही जो पूरी तरह से समर्पित थी मिर्जा गालिप की विरासत के जश्न को प्रसित कथक नर्त्यांगना डॉक्टर उमा शर्मा ने कथक भाव से मंच पर गालिप के जीवन को जीवन कर दिया मिर्जा असदुल्ला खान गालिप जिन हे प्यार से आप मिर्जा गालिप के नाम से जानते हैं उनके याद में इस कारिकरम का आई और जन किया गया नर्त्य प्रस्तुती की शिरुआत गालिप के जीवन की शिरुआती दौर से हुई कावियात्मक अभिवेक्ति के जरिये उनके जीवन के दिनों को बहुत खुबसूर्ती से प्रस्तुत किया गया इसके बाद दर्शक देखते हैं कि गारिप के जीवन में तब उथर पुथर मच गई जब उन्हें शराब की लट लग गई और वो गिरफतार हो गई हालनके नीजी जीवन की दिक्कतों के बावजूद उनकी खसलों को खुबसरा हा गया गालिप ने कठिन समय के दौरान अपने अकेले बन पर कई घसले लिखी है वो अपने पीछे घसलों की विरासत छोड़ गए उनके कई शेर महौल में मधोशी खोल देते हैं और तूटे हुए दिलों की दास्ता भी सुनाते हैं गालिप की शायरी का दर्ड कहीं न कहीं उनके जीवन की कहानी थी जो उनके दर्ड को बया करती है अमार शर्मा ने गालिप को खुबसूरत शर्धांजली दे कर दर्शको का मन मुद लिया कहीं न कहीं ओमार शर्मा को गालिप की शायरी को कथक में सर्व प्रथम पेश करनी का श्रय जाता है कला अभिवेक्टी का सबसे सशक्त माध्यम है समाज के वास्तविक रूप को प्रदर्शत करती है ये कलाएं हमें जीवन के अंदेखे पहलिओं से रूपरू कराती है ये कलाएं तो अपनी जीवन में अपनी दिंचारिया में कला के किसे ना किसी रूप से जरूर खुद को जोड़े रखें और हम अगले हफते फिर हाजूर हो जाएंगे आपको भारत की कलास असृती के विभिन रंगों से सराबोर करने तो आज के रंगतरंग के अंक में इतना ही लेकिन जाने से पहले आपको छोड़ जाते हैं मशूर शास्ट्रिय गाय का पदमजा चकरवर्टी के सुरू से सजी इस शाम की कुछ जहितियों के साथ तो आप तुठ उठाइए पजमा जी के इस गायन का और मुझे हो मेरी पूरी टीम को दीजे इजाज़त नमस्कार लालन पे लालन पे रगे तारूरी इजाज़त नमस्कार झालन पे प्टूरी इजाज़त नमस्कार इसलिएंग्श के से लालन पे भालन पे जाज़त चिंत्र नमस्कार